Hello friends, design and analysis of algorithm की इस वीडियो सीरीज में फ्रेंड्स हमारा आज का टॉपिक है मिनिमम कॉस्ट स्पैनिंग ट्री। ठीक है, क्या डिस्कस करेंगे हम friends? Minimum cost spanning tree. But minimum cost spanning tree को डिस्कस करने से पहले मैं आपके सामने कुछ पॉइंट्स जो है वो डिस्कस करना चाहूंगा। First point is what is the difference between a tree and the graph. Tree और ग्राफ में क्या डिफरेंस होता है? बेसिकली तो दोनों ही जो है वो कैसे हैं, नॉन लीनियर डेटा स्ट्रक्चर है। कैसे नॉन लीनियर डेटा स्ट्रक्चर है ट्री और ग्राफ। तो दोनों में डिफरेंस क्या हो गया? ओके, डिफरेंस क्या है फ्रेंड्स, मैं आपको बताता हूँ कि फर्स्ट डिफरेंस है tree has only a one root node. ठीक है, यहाँ पे जैसे कि आप ट्री का ये स्ट्रक्चर देखते हैं, ये कुछ ट्री का स्ट्रक्चर है। ओके, एक ट्री में सिर्फ एक ही रूट नोड हो सकता है और उस रूट नोड को हम क्या कहेंगे, that is the origin point, the origin point of the tree. ठीक है, origin point is nothing but the a root node. क्या कहेंगे फ्रेंड्स उसको? रूट नोड, जहां से क्या होगा, ट्री की जो है वो स्टार्टिंग होगी, ट्री की स्टार्टिंग होगी, उसको हम क्या कहेंगे, दी my original point. लेकिन फ्रेंड्स ग्राफ में क्या होता है? ग्राफ में ये होता है, जैसे ये जो मैं स्ट्रक्चर बना रहा हूं, कहेंगे आप ये तो ट्री है, बट फ्रेंड्स ये ग्राफ भी है। ओके, जरूरी नहीं कि ग्राफ का स्ट्रक्चर कुछ ऐसा ही हो, ठीक है, कोई जरूरी नहीं है। ओके, सो ग्राफ में क्या होता है कि फ्रेंड्स हर नोड, हर वर्टाइसेस एक रूट नोड की तरह बिहेव करता है। हर नोड, चाहे भले वो कोई भी नोड हो, हर नोड जो है वो रूट नोड की तरह बिहेव कर सकता है। इसका मतलब ये हुआ कि ग्राफ की जो स्टार्टिंग है, ग्राफ की जो ट्रेवर्सिंग है, वो हम किसी भी नोड से स्टार्ट कर सकते हैं, लेकिन जो ट्री की जो ट्रेवर्सिंग है वो उसके ओरिजिन पॉइंट रूट नोड से ही क्या होगी, स्टार्ट होगी। ठीक है, ये पहला डिफरेंस था, समझ में आया आपको? सेकंड डिफरेंस मैं डिस्कस करने जा रहा हूं friends, tree is called as the DAG. ठीक है, डायरेक्टेड एसाइक्लिक ग्राफ। ठीक है, डायरेक्टेड एसाइक्लिक ग्राफ। ओके, तो फ्रेंड्स यहाँ पे क्या है कि ट्री में कोई भी साइकिल नहीं बनना चाहिए, that is the acyclic. ठीक है, अगर मैंने इसमें साइकिल बना दिया, जैसे आप यहाँ देख रहे हैं मैंने साइकिल बना दिया, तो अब ये क्या है, ये एक ट्री नहीं है। Cycle is not possible in the tree. क्या? Cycle is not possible in tree, cycle is not possible friends, cycle जो है वो ट्री में पॉसिबल नहीं है। ठीक है, लेकिन अगर मैं ग्राफ की बात करूं, लेकिन फ्रेंड्स अगर मैं ग्राफ की बात करूं तो ग्राफ में साइकिल पॉसिबल है, हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है, ठीक है। जैसे कि आप देख रहे हैं फ्रेंड्स कि इस ट्री में या मैं कहूं ग्राफ में कोई साइकिल नहीं है, लेकिन इसमें साइकिल बन रहा है, ये बन सकता है या ये बन सकता है या ये भी बन सकता है, ठीक है। तो यहाँ पे ग्राफ में साइकिल बन भी सकता है और नहीं भी बन सकता है। तो यहाँ मैंने लिखा मे और मे not be, हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता, लेकिन ट्री में तो पॉसिबल है भी नहीं। तो अब आप पूछेंगे कि फिर ये क्या है, यहाँ पर तो साइकिल नहीं बन रहा है, ठीक है, तो ये ट्री होना चाहिए, बट ग्राफ कैसे है? बट फ्रेंड्स ये ट्री भी है और ये ग्राफ भी है, ठीक है, ये ट्री भी है और ये ग्राफ भी है फ्रेंड्स, ध्यान रखिएगा। तो कंक्लूजन क्या हुआ इसका? इसका कंक्लूजन ये हुआ फ्रेंड्स कि every tree is a graph. Her tree अपने आप में एक ग्राफ है, क्योंकि उसका अपना ओरिजिन पॉइंट है, ठीक है, उसमें कोई साइकिल पॉसिबल नहीं होता, तो वो ग्राफ की भी कंडीशन है, ठीक है। तो पॉइंट क्या हुआ friends, every tree is graph, her tree एक ग्राफ है, लेकिन हर ग्राफ ट्री होना ये कंपलसरी नहीं है। Every graph may or may not be a tree, ठीक है, हर ग्राफ का ट्री होना कंपलसरी नहीं है, ठीक है, हो भी सकता है नहीं भी हो सकता है। जैसे मैं इस ये डायग्राम की बात करूं, ठीक है, तो ये एक प्योरली क्या है, ग्राफ है। This one is a purely a graph, this is not a tree, this is not a tree. लेकिन मैं इसकी बात करूं तो ये एक ट्री भी है और ये ग्राफ भी है, ठीक है। अच्छा, ये डायग्राम मैं आपको बताऊं, जैसे कि ये डायग्राम है, अब आप इसके बारे में क्या कहेंगे? ये एक ट्री भी है और ये ग्राफ भी है, क्योंकि इसमें कोई जो है साइकिल नहीं बन रहा है। रूट नोड हम किसी को भी मान सकते हैं, हम इसको मान सकते हैं, इसको मान सकते हैं, इसको मान सकते हैं, कोई एक रूट नोड होगा। और ये एक ग्राफ भी है, क्योंकि अगर ये ट्री हो गया तो ये कंपलसरी ग्राफ है, ठीक है। अगर मैं यहाँ पर ये एक एज बना दूं, ये एक मैंने क्या बना दी, एज बना दी, तो अब ये क्या हो गया, ये एक प्योरली ग्राफ हो गया, ये ट्री पॉसिबल नहीं है। ये ट्री क्या है, पॉसिबल नहीं है, ये ट्री नहीं बन सकता है, ठीक है। तो अब आपको फ्रेंड्स ट्री और ग्राफ में फर्क समझ में आ गया होगा कि ट्री और ग्राफ में क्या फर्क है, क्योंकि ये डिफरेंस समझना जरूरी था, इस टॉपिक से रिलेटेड है ये। क्लियर? अब मैं आपको बताता हूं कि what is the spanning tree, spanning tree क्या है और मिनिमम कॉस्ट स्पैनिंग ट्री क्या है, ठीक है। फ्रेंड्स अभी हमने डिस्कस किया what is the difference between tree and graph, और अब मैं डिस्कस करने जा रहा हूं the definition of spanning tree. Okay, so friends what is a spanning tree? Spanning tree is a connected subgraph. Okay, graph का ही एक क्या पार्ट है, सब ग्राफ है, ठीक है, this is the subgraph. Okay, Connected sub graph. Okay, connected sub graph satisfying the following two condition. ठीक है, अगर एक दो कंडीशन को सेटिस्फाई करता है तो उसको हम क्या कहेंगे, it is the a spanning tree. ठीक है, फर्स्ट कंडीशन क्या है, it should contain all the vertices of given graph. कि जो ग्राफ में जो जितने नंबर ऑफ वर्टाइसेस हैं वो उतने तो होने ही चाहिए। जैसे ओरिजिनल ग्राफ में 5 वर्टाइसेस हैं तो स्पैनिंग ट्री में भी क्या होंगे, 5 होंगे। ठीक है, सेकंड कंडीशन क्या है, it should contain n-1 edges if original graph has n vertices. अगर उस ग्राफ में n vertices हैं तो उसमें एजेस कितनी होंगी, n-1 होगी। जैसा कि मैंने आपको बताया कि ग्राफ में n vertices हैं, ठीक है, तो उसमें एजेस कितनी होंगी, 4 एजेस होंगी। कितनी एजेस होंगी, 4 एजेस होंगी। ओके, तो एग्जाम्पल से फ्रेंड्स हम समझते हैं। ओके, सो जैसे कि मान लीजिए ये एक मैं ग्राफ लेता हूँ, ये मैंने एक ग्राफ लिया है, ठीक है, A B C और D। Okay, now friends इस ग्राफ में टोटल नंबर ऑफ वर्टाइसेस कितने हैं, 4 हैं। कौन कौन से, A B C और D। ठीक है, ये 4 वर्टाइसेस हैं। ओके, नंबर ऑफ एजेस कितनी होगी, यहां पर नंबर ऑफ एजेस होंगी 3। अब वो 3 एजेस कौन सी होंगी फ्रेंड्स, वो जैसे मान लीजिए एक ये हो गया, एक ये हो गया, एक ये हो गया, ये 3 एजेस हो सकती हैं। ठीक है, ये 3 एजेस हो सकती हैं। ओके, ये 3 एजेस हो सकती हैं। ओके, इसमें और कौन कौन सी बनेगी फ्रेंड्स, इसमें जैसे कि हाँ ये 3 एजेस हो सकती हैं। ओके, लेकिन फ्रेंड्स ध्यान रखिएगा ये 3 एजेस पॉसिबल नहीं है। क्यों नहीं है? Because this is the tree, this is not a graph. इसलिए मैंने आपको फर्क समझाया था कि what is the difference between tree and graph. अगर आपने ये 3 एजेस ड्रॉ कर ली तो ये गलत है, ये स्पैनिंग ट्री नहीं है। इसके ये स्पैनिंग ट्री है, ये है, ये है, ये स्पैनिंग ट्री है, लेकिन ये स्पैनिंग ट्री नहीं है। हमने ग्राफ से एक ट्री कंस्ट्रक्ट किया है तो ये सारे ट्री हैं, लेकिन ये स्पैनिंग ट्री नहीं है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे साइकिल आ गया। तो स्पैनिंग ट्री की एक और कंडीशन क्या हो जाती है कि cycle is not possible in the spanning tree, किसी भी तरह का साइकिल पॉसिबल नहीं है। क्लियर? तो ये सारे इसके स्पैनिंग ट्री है, वैलिड स्पैनिंग ट्री है, लेकिन ये कैसा है, एक इनवैलिड स्पैनिंग ट्री है, ये पॉसिबल नहीं है। ठीक है, तो स्पैनिंग ट्री समझ में आया। अब हम बात करते हैं कि ये मिनिमम कॉस्ट स्पैनिंग ट्री क्या है, what is the minimum cost spanning tree. तो वो मैं आपको समझाता हूं। इसको एक बार हम रफ कर देते हैं फ्रेंड्स।
ओके, अब मान लीजिए कि इन जो ग्राफ जो मैंने बनाए इन एजेस के ऊपर मैं कुछ वेट असाइन कर देता हूँ, जैसे 5 4 6 1 7, ठीक है, ये मैंने कुछ जो है इनके ऊपर वेट असाइन कर दिया है। तो अब आप देखें कि कुछ जो अभी जो बने थे स्पैनिंग ट्री वो क्या क्या थे। एक ये था, ठीक है, ये हो सकता है, ये भी हो सकता है, ठीक है, और ये हो सकता है, और भी हो सकते हैं फ्रेंड्स, ज़रूरी नहीं ये हो, और भी पॉसिबल हो सकते हैं, ठीक है, और भी पॉसिबल हो सकते हैं। तो ये सारे इसके क्या है स्पैनिंग ट्री। अब मैं इनमें कुछ वेट असाइन कर देता हूँ इन एजेस का। इसका है 7 4 और इसका है 5, ठीक है, इसका है 5 7 और 1, इसका है 1 6 और 5, 1 6 और 5, और इसका है फ्रेंड्स 4 4, then ये हो गया कितना 6 और ये हो गया 1। ये सारे स्पैनिंग ट्री मैंने यहाँ पर बना दिए हैं। This is the one spanning tree, this is the second, this is the third and this is the fourth. चार स्पैनिंग ट्री बनाया है, और भी पॉसिबल हो सकते हैं, ठीक है। तो चार स्पैनिंग ट्री बनाया है, वेट असाइन कर दिया है मैंने। तो अब इन वेट को हम जोड़ते हैं, 5 और 4 9 और 7 16, ठीक है, यहाँ हो जाएगा 8 और 5 13, ठीक है, ये हो जाएगा 6 और 5 11 और 1 12, और ये हो जाएगा 6 और 4 10 और 1 11, ठीक है। तो ये जो भी वेट थे उन सब का मैंने सम कर दिया। अब आप देख रहे हैं कि इस समय इसमें सबसे जो मिनिमम जिसका वेट आया है वो किसका है, 11 है। सबसे मिनिमम किसका आया है, 11 है। हो सकता है ये और भी जो है मिनिमम आए, ठीक है, हो सकता है और भी मिनिमम आए, आ सकता है, बिल्कुल आ सकता है। कैसे, मैं आपको बताता हूँ। एक स्पैनिंग ट्री बनेगा, ये बन सकता है, इसका वेट क्या है 5, इसका है 4, इसका है 1, तो 5 और 4 9 और 1 कितना हो जाएगा, 10 हो जाएगा। आ सकता है, तो देखिए आ गया, ये देखिए ये, ये और ये, तीन एजेस आ गई, 10 आ गया। तो 10 से क्या मिनिमम आ सकता है क्या, ठीक है, 10 से क्या मिनिमम आ सकता है क्या फ्रेंड्स, 10 से जो है मिनिमम नहीं आ सकता, ठीक है, 10 से मिनिमम यहाँ पे नहीं आ सकता, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा इसका, ये तो सारे स्पैनिंग ट्री है ही है, these are all valid spanning trees, लेकिन ये क्या बन जाएगा, this is the minimum spanning tree, और ये जो कॉस्ट जो आई है हमारे पास में 10, इसको हम क्या कहेंगे, मिनिमम कॉस्ट स्पैनिंग ट्री। क्या कहेंगे friends, minimum cost spanning tree. वो क्या है यहाँ पर 10 है। अब एग्जाम में क्या होगा फ्रेंड्स, एग्जाम में ये होगा कि आपको एक ग्राफ दे देंगे, उसका मिनिमम स्पैनिंग ट्री निकालो, या कुछ भी कोई question दूसरा इससे रिलेटेड आपसे पूछ सकते हैं। तो ऐसा तो होगा नहीं कि आप इसके बहुत सारे स्पैनिंग ट्री बनाने लग जाएंगे, वो तो पॉसिबल है नहीं, क्योंकि इतना टाइम हमारे पास में होता नहीं है। तो हमारे इसको निकालने के लिए हम जो है फ्रेंड्स यहाँ पर दो एल्गोरिदम की हेल्प लेते हैं, एक होती है क्रुस्कल और एक होती है Prim's. Kruskal's and Prim's algorithm is used to find out the minimum cost spanning tree.
ठीक है, तो कंसेप्ट क्या है फ्रेंड्स स्पैनिंग ट्री का? Connected sub graph should contain the n vertices, ठीक है, n vertices, and it should contain the n-1 edges, n vertices और एक कम क्या होगी, एजेस होंगी, and cycle is not possible in the spanning tree, क्योंकि ये ट्री है, ये ग्राफ नहीं है, ये ट्री है, ग्राफ नहीं है। क्लियर? तो ये कुछ कंडीशंस हैं जो हमें फॉलो करनी है जब कभी भी आप स्पैनिंग ट्री से रिलेटेड question करें। ठीक है, और अब मैं आपको बताऊंगा कि जो दो एल्गोरिदम अभी जिसका मैंने नाम लिया, प्रिम्स और क्रुस्कल्स एल्गोरिदम, उसके बारे में हम डिस्कशन करते हैं कि मिनिमम कॉस्ट जो है वो कैसे निकालें हम। ठीक है फ्रेंड्स, अभी हमने डिस्कस किया कि स्पैनिंग ट्री क्या है, मिनिमम कॉस्ट स्पैनिंग ट्री क्या है। अब मैं एक एग्जांपल लेके बता रहा हूँ आपको कि कॉस्ट कैसे निकालेंगे हम, मिनिमम कॉस्ट कैसे निकालेंगे, क्योंकि जैसे ग्राफ में आप देख रहे हैं कि 1 2 3 4 5 6 जो है वर्टाइसेस हैं। ठीक है, अब आप इसके पॉसिबल कॉम्बिनेशन निकालेंगे तो फ्रेंड्स ये question बहुत बड़ा हो जाएगा, आपको एक शॉर्ट तरीका यूज में लेना चाहिए। तो वो क्या है, हम प्रिम्स एल्गोरिदम या क्रुस्कल्स एल्गोरिदम की हेल्प से ही काम कर सकते हैं। प्रिम्स एल्गोरिदम बेसिकली जहाँ पे हम क्या करते हैं कि कोई भी एक स्टार्टिंग वर्टेक्स लेके उसमें जो जो भी आउटगोइंग जो एजेस है उसमें कट लगाते हैं और जो भी मिनिमम जो एजेस है उसको हम लेके या उसको विजिटेड करके नेक्स्ट वो आगे बढ़ते रहते हैं। कब तक? जब तक कि सारी एजेस विजिट नहीं हो जाती, सारे वर्टाइसेस विजिट नहीं हो जाते। ठीक है, तो वो थोड़ा लेंदी मेथड है। ओके, मैं आपको बहुत सिंपल और शॉर्ट मेथड बताने जा रहा हूँ जो आपके एग्जाम में बहुत हेल्पफुल रहेगा। ठीक है, क्रुस्कल्स में क्या करना है फ्रेंड्स आपको कि क्रुस्कल्स एल्गोरिदम में जो जो भी एज वेट आपको दे रखे हैं यहाँ पे, ठीक है, उसको आप असेंडिंग सीक्वेंस में जमा दीजिए, उसको आप असेंडिंग सीक्वेंस में जमा दीजिए। तो असेंडिंग सीक्वेंस में सबसे पहला क्या है, 2, ये कौन सा है, D comma F, F comma D लिखिए, D comma F लिखिए, कोई फर्क नहीं पड़ेगा क्योंकि ये अनडायरेक्टेड ग्राफ है। ठीक है, फिर क्या है आपके पास में 3, ओके 3, 3 का क्या है, C comma E, उसके बाद में है 4 A comma C, okay, then 5 A comma B, ठीक है, 6 है क्या, बिल्कुल है, C D, 6 है C comma D, ठीक है, 7 है B D, 7 B D, ठीक है, 8 है क्या, बिल्कुल है E D, ठीक है, E D, 8 is E comma D, ठीक है, 9 भी है A D, 9 is A D, ठीक है, और टोटल एक और एजेस है E F 10, E F हो गया 10, ठीक है। सो टोटल एजेस कितनी है फ्रेंड्स इस ग्राफ में, 1 2 3 4 5 6 7 8 9, तो 1 2 3 4 5 6 7 8 और 9, ठीक है, 9 एजेस आ चुकी हैं। 9 एजेस को हमने क्या कर लिया, असेंडिंग सीक्वेंस में जमा लिया है। ठीक है, अब हमें पता है कि फ्रेंड्स इस ग्राफ में टोटल 6 वर्टाइसेस हैं, तो स्पैनिंग ट्री में भी कितने बनेंगे, 6 वर्टाइसेस ही बनेंगे। तो मैं बना देता हूं A C E B, D और F, ये 6 वर्टाइसेस बना लिए मैंने, बना लिए। Now starting from the least, least से हमें स्टार्ट करना है edge 2, D comma F, D comma F जो है वो एज आप बना लीजिए 2। टोटल नंबर ऑफ वर्टाइसेस कितने हैं फ्रेंड्स यहाँ पर 6 हैं, तो एजेस कितनी होगी n-1 that is 5, इसमें एजेस होंगी, एक एज यहाँ पे आ चुकी है, ठीक है। Then 3 C comma E, C comma E में यहाँ पे हो जाएगा 3, ठीक है। A comma C 4, A comma C यहाँ पे आ जाएगा 4, ठीक है। 3 एज आ चुकी है, 2 एज और आनी बाकी है। Then है 5, A comma B, A comma B ये रहा आपका 5, ठीक है। Then C comma D 6, C comma D हो जाएगा आपका 6, C comma D 6, तो 1 2 3 4 और 5, 5 एज आ चुकी है बस। अब हमें आगे नहीं बढ़ना है। अब जैसे आप मान लीजिए 7 ले भी लेते हैं B comma D, ठीक है, B comma D, तो आप जैसे ये एज लेंगे फ्रेंड्स यहाँ पे क्या बन जाएगा, साइकिल बन जाएगा। जैसे ही नेक्स्ट एज लेंगे साइकिल बन जाएगा। अच्छा, अब जैसे ही हम ग्राफ बना रहे हैं, स्पैनिंग ट्री बना रहे हैं, ठीक है, तो स्पैनिंग ट्री में इन बिटवीन अगर यहाँ पे कहीं साइकिल बनता है तो हम उस एज को क्या करते, अवॉइड करते, उस एज को हम नहीं लेते फ्रेंड्स, ये ध्यान रखिएगा। साइकिल जहां भी बने वो एज हमें लेनी ही नहीं है, वो एज लेनी भी नहीं है, ठीक है। तो ये बन गया हमारा स्पैनिंग ट्री, ठीक है, ये बन गया आपका स्पैनिंग ट्री। इसको मैं जो है रफ कर देता हूँ फ्रेंड्स, ये रफ स्पैनिंग ट्री बन गया। तो अब स्पैनिंग ट्री में आप टोटल जो भी एज वेट है उनको आप काउंट कर लीजिए, 4 + 3 + 5 + 6 + 2, तो ये कितना बन जाता है, 6 और 4 10, 15, 16, 17, 18, 19, 20। टोटल जो है वेट कितना आ गया 20, that is the minimum weight, minimum cost, और ये हो गया आपका मिनिमम कॉस्ट स्पैनिंग ट्री, ठीक है। तो ये बहुत सिंपल सा मेथड है फ्रेंड्स, इसमें आपको कोई कट लगाने की रिक्वायरमेंट नहीं है, कुछ भी नहीं करना है, बस आपको जो वेट दे रखे हैं उनको असेंडिंग सीक्वेंस में जमा दीजिए। दो बातें आपको ध्यान में रखनी है, पहली बात क्या है, total number of vertices n है, तो एजेस कितनी होगी, n-1 होगी। दूसरी बात ध्यान में रखनी है कि साइकिल नहीं बनना चाहिए, साइकिल जो है वो नहीं बनना चाहिए, साइकिल जहां भी बने, जिस एज पे बने, उसको हमें अवॉइड करते रहना है। तो ये 2 3 4 5 6 ये एजेस आ चुकी है, ये वाले नहीं आएंगी क्योंकि यहाँ पे क्या बन रहा है, साइकिल बन रहा है। अब नेक्स्ट जो जितनी भी एजेस आएंगी उसमें देखना आप साइकिल बनेगा, ठीक है। तो इन बिटवीन भी अगर यहाँ पे कोई एक एज ऐसी आ जाती है जिसमें साइकिल अगर मान लीजिए बन रहा हो, तो उस एज को हमें कंसिडर नहीं करना है, उससे नेक्स्ट वाली एज को आप जो है ले सकते हैं। क्लियर? तो ये था friends spanning tree, minimum spanning tree निकालने का तरीका, ठीक है।
जिसके थ्रू हमने दो पॉइंट्स जो है वो आपको ध्यान में रखने हैं, तब आपकी एग्जैक्ट जो है आंसर आ जाएगा। क्लियर? Now friends, कुछ पॉइंट्स जो है मैं आपके साथ में डिस्कस करना चाहता हूं जो कि मिनिमम कॉस्ट स्पैनिंग ट्री से रिलेटेड है। ठीक है, क्या for the complete graph, complete graph का मतलब क्या होता है, लाइक this. ठीक है, सारे नोड्स हैं वो सारे एक दूसरे से क्या होते हैं, कनेक्टेड होते हैं। जैसे कि इस ग्राफ की बात करूं तो ये कैसा है, K4 graph है, चार वर्टाइसेस है, चारों एक दूसरे से कनेक्टेड है। तो आपको पूछा जाए कि इसमें total number of spanning tree कितने लगेंगे, ठीक है, total number of spanning tree कितने लगेंगे, ये question जो है पूछा जा सकता है। तो आपको सीधा साधा ये फॉर्मूला अप्लाई करना है, n raise to power n minus 1। ठीक है, n क्या है यहाँ पे, टोटल नंबर ऑफ वर्टाइसेस। जैसे मैं K4 की बात करूं तो K4 में total number of spanning tree कितने बनेंगे, 4, 4 माइनस 2, ठीक है, 4, ये 4 माइनस 2 कितना हो गया 2, तो ये कितना हो जाएगा 16, 16 इसके स्पैनिंग ट्री बनेंगे। Minimum Spanning Tree कौन सा होगा ये हमें नहीं पता, मैं टोटल स्पैनिंग ट्री की बात कर रहा हूँ। ठीक है, time complexity is big of E plus n log E, where E is the to create the main heap and E is the small e is the age। ठीक है, और ये एक स्टेटमेंट है, आपको ध्यान में रखना है, more than one spanning tree, more than one spanning tree is created, ठीक है, if the edge weight is repeated। ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स, उसकी मोर देन वन अगर Minimum Spanning Tree बन रहे हैं, ठीक है, more than one minimum spanning tree बन रहे हैं फ्रेंड्स, तो ये ध्यान रखिएगा, यहाँ पे मैं एक वर्ड और ऐड कर देता हूँ, Minimum Spanning Tree. ठीक है, Minimum Spanning Tree बन रहे हैं तो इसका मतलब ये है कि कोई ना कोई एज वेट जो है वो रिपीट हुआ है। ठीक है, बस बट जो है इस स्टेटमेंट का वाइस वर्सा ट्रू नहीं है। इसका मतलब ये नहीं है कि edge weight is repeated, edge weight is repeated then more than one spanning tree, ये जो है फ्रेंड्स ट्रू नहीं है, ये बात भी आप ध्यान रखिएगा। More than one spanning tree then 100% edge weight is repeated, and if edge weight is repeated then it is not compulsory that more than one a minimum cost spanning tree. Clear? तो ये कुछ पॉइंट्स हैं Minimum Spanning Tree से रिलेटेड जो आपको ध्यान में रखने हैं, एग्जाम में आपके काम आ सकते हैं। ठीक है, thank you so much for watching this video.